अपने उट पटांग ब्यान बाजियों और उल्टी पुल्टी हरकतों को लेकर कि राखी सावंत अक्सर चार्चाओं में रहती हैं अपने पती आदिल खान दुराने के बारे में तमाम चीज़ें कहती हुई राखी सावंत ते अपने पती आदिल खान दुराने पर कई गंभी आरोप लगा है जिसके बाद आदिल खान ने भी कई प्रेस कॉंफरेंस की प्रेस का ये दौर महीनों तक चलता रहा जिसके बाद राखी और आदिल का केस आज भी मुंबई की अदालत में मौजूद है और तारीख पर तारीख मिनन रही है यसे बीच में राकिल सावंत ने बर्फिल से आदिल खान दुराने को कई ऐसी बाते जिसको सुनने के बाद कई लोग हसतें वे दिखाए दिए तो कई लोगों था जबर दस्सीन हासल कर रही थी अपने डाइवोर्स को लेकर और बदी से अ कांट्रोवर्सी कुईन के बारे में चर्चा की जाए तो उसमें राखी सावंत का नाम जरूर शामिल होता है अक्सर देखा जाता है कि किसी ना किसी मसले को लेकर के राखी लाइम लाइट में बनी रहती हैं अपने बेबाग अंदाज के लिए राखी सावंत काफी मशूर है इस बीच में राखी सावंत ने अपने मौझूदा हालात को लेकर बड़ा खुलासा किया है राखी का एक लेडिस्ट वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है जुसमें राखी ये जानकारी देती हुई दिखाई दे रही है कि वो बैंक रप्ट हो गई है बिग बॉल्स फेम एक्ट्रस राखी सावंत को अक्सर देखा गया है कि वो किसी ना किसी बातों को लेकर बेबाग अंदाज में बोलती है इतना ही नहीं अपने बारे में कुछ बुरी बाते भी करके राखी बिलकुल पीछ नहीं हटती इस बीच में एक इंटरव्यू के दौरान राखी सावंत ने बड़ा खुलासा किया इस मौके पर एक लेटिस्ट वीडियो इंस्टरग्राम पर वाइरल हुई जिसमें राखी अपनी आर्थिक सिती को लेकर के खुलासा कर रही है एक्टरुस से पूछा गया कि इस समय आपके पास कोई काम या फिल्म है या किस तरीके से आप अपना गुजारा कर रही है ऐसे मेरा आखे सावंत कहती है कि मौजूदा वक्त में मैं एकदम से बैंक रप्ट हो गई हूँ मेरे पास आज के समय में गुजारा करने के लिए कोई इंकम का सोर्स नहीं है मेरा पती आदिल खान दुरानी सारे पैसे लेकर के चला गया है मैं आशा करती हूँ कि कोट मुझे मेरे पैसे वापस दिला दे और तलाख भी ताकि आने वाले वक्त में मैं एक अच्छे लड़के से शादी कर सुखूँ इस तरह से राखे सावंथ ने अपने मौझूदा हालात के बारे में जानकारी थी आदिल खान दुरानी को लेकर बड़ी बाते कही थी वल याद दिला दे कि राखे सावंथ ने तो दुबई में अपना होटेल भी खोला था और साथ ही दुबई में एक्टिंग अकैडमी भी खोले थी अब राखे सावंथ यहां बैंकरप्ट होने की बात करती है ऐसे वह राखे सावंथ के किस बात को लेकर के ज़्यादा फोकस किया जाए ये कोई भी नहीं समझ पाता एक और राखे सावंथ कहती है कि वो दुबई में बहुत सारे बिजनस कर रही है वही राखे सावंथ अब कह रही है कि आदल खान दुर्रानी ने पैसे लेकर के उनके साथ धोखा किया भाग गए हैं पैसे लेकर राखे सावंथ के बैंकरप्ट होने वाला ये बयान इसी तरीके से फ्लॉप साबित होता हुँ दिखाए दे रहा है राखी सावंथ अपने दूसरे पति आदिलखान दुरानी को लेकर के बीते काफी लंबे वक्त से काफी जाधा सूर्ख्या पर टोड़ रही है लंबा विवाद चल रहा है घरीलू हिंसा के मामले में कोट के चक्का काड़े जा रही है राखे सावंत ने तो पती आदिल खान दुरानी को जेल के हवा भी खिला दी है अब राखे आगे क्या करेंगी ये राखी ही जान सकती है